नमस्कार, बहुत स्वागत है। देख रहे हैं आज का खास Lovetip. मैं हूं आपके साथ आपका लव फ्रेंड संतोष संतोषी। एक विशेष सूचना, सितंबर 19 से लेकर 25 तक आप श्राद्ध पक्ष में अपने पितर, अपने पूर्वज आदि की शांति करवा लें। यह अनिवार्य है। अब तक नहीं कराए हैं, पैसा नहीं है, अब तक नहीं कराए हैं, जानते नहीं हैं, अब तक नहीं कराए हैं, किसी ने बताया नहीं, अब तक नहीं कराए क्योंकि आपको लगता है कि हर साल जो आप कर देते हैं या कुरुक्षेत्र जाकर के, हरिद्वार जाकर जो आपने किया है वो काम बन गया। नहीं, विधि जानिए। विधि जान करके जब आप करेंगे तो उसका फल मिलेगा। और विधि है गया जी में। गया जी जाकर के वहां पर जो शांति आप करवाएंगे उसका जो लाभ आपको मिलेगा वो विलक्षण है, वो अनुपम है, उससे आपको विशेष फायदा होता है। तो हमारी शुभकामनाएं आप सबके साथ सदैव यूं ही बनी रहेंगी। परमपिता परमेश्वर आप सबके जीवन में सदैव कल्याण करते रहें। आइए अब हम आज आपको बताते हैं aaj ka love tip. दोनों हाथों की इंडेक्स फिंगर को इस तरह से क्रॉस मोड में ऐसे रखिएगा और इस पर 3 बार फूंक मारिएगा। इसी दौरान जब फूंक रहे हो मन में 3 बार अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लीजिएगा और इन फिंगर्स को दोनों नेत्रों पर ऐसे रख दीजिएगा। द्वितीय भाव, प्रथम भाव और पंचम भाव का संबंध निश्चित रूप से आपके प्रेम जीवन को अलग दुनिया, अलग प्रभाव में लेकर जाएगा। 3 लकी राशियों में आज नंबर 3 पर भाग्यशाली राशि है मिथुन राशि, 2 नंबर पर भाग्यशाली राशि है तुला राशि और 1 नंबर पर भाग्यशाली राशि है सिंह राशि। मिथुन, तुला, सिंह, टॉप पर सिंह। शुभकामनाएं। सावधान होने वालों में 1 नंबर पर कुंभ राशि, 2 नंबर पर मकर राशि और 3 नंबर पर मेष राशि। कुंभ, मकर, मेष, आप तीनों को आज सावधान होना है। अचानक अगर कुछ मुश्किलें आएं तो उनसे बचने का प्रयास करना है और शुभता को लेकर के अपने साथ आगे बढ़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। Indore में मुलाकात कर सकते हैं 25-26, अर्थात कल और परसों 2 दिन Indore में है। तारीख तो मिल गई, नंबर भी है। Indore APPOINTMENT लिख करके व्हाट्सएप कर दीजिएगा, कॉल बैक जाएगा। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।